ऑनलाइन उत्पीड़न की समस्या पूरी दुनिया में है। अमेरिका, यूरोप, भारत, तकरीबन हर जगह ऑनलाइन फैलती नफरत से लड़ने के कानून बन रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया में Facebook पर लोगों को धमकाने वालों के असली नाम जाहिर करने के बारे में सोचा जा रहा है। लेकिन क्या ऐसे कानूनों से वाकई इस पर लगाम लग जाएगी? आइए जानते हैं कि आप खुद को और अपने प्रियजनों को ऐसे साइबर बुली से कैसे बचा सकते हैं। सोचिए, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर कोई आपकी बेइज्जती करता है, दादागिरी दिखाता है, यहाँ तक कि मारने की धमकी देता है। अगर आपको उस बदमाश का असली नाम पता चल जाए और आप उस पर मानहानि का दावा ठोक सके तो? ऑस्ट्रेलिया की सरकार कुछ ऐसा ही करना चाहती है। क्या ऐसा करने से साइबर बुलिंग रुक जाएगी? आपका अनुभव क्या कहता है? अगर आपको पता चल जाए कि ऑनलाइन तंग करने वाले का नाम क्या है तो आप क्या करेंगे? बड़ी टेक कंपनियों पर नकेल कसने और उनके प्लेटफॉर्म्स पर फलती फूलती नफरत को रोकने के लिए यूरोपीय संघ बेहद कड़े कानून लाने जा रहा है। इन्हें Digital सेवा अधिनियम या डीएसए कहते हैं। यूरोपीय नागरिकों के लिए बन रहे इन कानूनों से विश्व के दूसरे देश भी सीख सकेंगे। अपनी पूर्व कंपनी Facebook के कंटेंट मॉडरेशन के तरीकों की पोल खोलने वाली फ्रांसिस हाउगेन ने कहा है कि डीएसए में काफी संभावनाएँ हैं।
The Digital Services Act that is now before this Parliament has the potential to be a global gold standard.
इस संसद के सामने रखा गया Digital services act पूरे विश्व के लिए गोल्ड स्टैंडर्ड बन सकता है।
It can inspire other countries, including my own, to pursue new rules that would safeguard our democracies.
इससे दूसरे देशों को प्रेरणा मिल सकती है, मेरे देश को भी, ताकि लोकतंत्र को सुरक्षित रखने वाले नए नियम बने। लेकिन कानून कड़ा होना चाहिए और उससे भी सख्त उसका पालन।
But the law has to be strong and its enforcement firm.
डीएसए कानूनों में नफरत वाली बातों के खिलाफ तीन कदम होंगे। पहला, कंटेंट मॉडरेशन। बड़ी-बड़ी कंपनियों को अपने बड़े-बड़े संसाधनों में कुछ तो कंटेंट पर नजर रखने में लगाने होंगे। अब तक अंग्रेजी में लिखे जाने वाले कंटेंट पर तो थोड़ा बहुत ध्यान था भी, लेकिन दूसरी भाषाओं की सामग्री पर तो ना के बराबर। उन्हें ऐसे ऑटोमेटिक सिस्टम लगाने होंगे जो किसी भी भाषा में नफरत फैलाने वाली बातों को अपने आप ही ब्लॉक कर दें। दूसरा, अब तक Social Media प्लेटफॉर्म पर पोस्ट होने वाली सामग्री की पूरी जिम्मेदारी कंपनियाँ नहीं लेती हैं। उनका कहना है कि पोस्ट तो किसी यूजर ने किया है तो उन्हें सब कुछ कैसे पता होगा। डीएसए के नए कानून में कंपनियों पर जिम्मेदारी बढ़ेगी, जिससे वे अवैध सामग्री को पकड़ सकें और उसे हटा सकें। यानी Social Media प्लेटफॉर्म्स अपनी जिम्मेदारी से पल्ला नहीं झाड़ सकेंगे। तीसरा, यूरोप में नए और तगड़े रेगुलेशन के लिए एक नया इंस्टीट्यूट बनाया जाए। बिग टेक पर नजर रखने वाली एक नई यूरोपीय Digital मीडिया ऑब्जर्वेटरी। लेकिन कानून सिर्फ सुनने में ही अच्छे लगते हैं अगर उनको सच में लागू ना करवाया जाए। जर्मनी को ही लीजिए। 2017 में यहाँ हेट स्पीच यानी नफरत फैलाने वाली बातों के खिलाफ एक बेहद सख्त कानून बना। उसमें Facebook जैसी कंपनियों को किसी अवैध पोस्ट को हटाने के लिए 24 घंटे पहले सूचना देनी थी। तब तक ना हटाए जाने पर उसे पोस्ट को हटा देना था। कानून तो कहता है कि ऐसा ना करने पर कंपनियों को 5 करोड़ यूरो तक का जुर्माना भरना पड़ सकता है, लेकिन ऐसा हुआ क्या? नहीं।
लेकिन अगर आपको कोई ऑनलाइन तंग कर रहा है तो देखिए आप खुद इस बारे में क्या कर सकते हैं। रिपोर्ट करें। हर नफरत से भरे या अवैध कमेंट, वीडियो और फोटो को ब्लॉक करें और फिर शिकायत करें हर बुली की। मदद मांगे। ज्यादातर देशों में ऐसे संस्थान हैं जो ऑनलाइन हरासमेंट से निपटने के उस्ताद हैं। और अगर ज्यादा परेशानी लगे तो Social Media से ब्रेक लेने में तो कोई परेशानी नहीं। कमेंट करके बताइए कि ये जानकारी आपको काम की लगी या नहीं। फिर मिलेंगे।